हेलो एवरीवन, आज बनाएंगे 3 in 1 batter. एक ही बैटर से बनाएंगे Idli Dosa और uttapam, और फर्मेंटेशन भी इतना अच्छा होगा जिससे सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से बनेंगी। तो चलिए बैटर कैसे बनाना है उसका प्रोसेस देख लेते हैं। तो Idli Dosa uttapam batter बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में 1 cup साबुत बिना छिलके वाली उड़द दाल लेंगे। अगर आपको ये ना मिले तो सिंपल उड़द दाल भी ले सकते हैं। इसी में डालेंगे 1 cup Poha या चिड़वा, इससे कलर अच्छा आएगा, और 1 टीस्पून मेथी दाना, ये फर्मेंटेशन में हेल्प करेगा। तो बस इन्हें अच्छे से 2 से 3 बार वॉश कर लेंगे। तो अच्छे से वॉश करने के बाद इसमें पानी डालकर 4 घंटे सोक करेंगे। सोकिंग टाइम बहुत मैटर करता है, तभी Idli Dosa या uttapam अच्छा बनेगा। तो ओवर सोकिंग नहीं करनी है, 4 घंटे दाल के लिए काफ़ी है। और दूसरे बोल में लेंगे 2 cup idli rice. Idli rice भी कहीं-कहीं पर नहीं मिलती है, तो इसकी जगह आप सोना मसूरी राइस ले सकते हैं, जिसे चुन्नी चावल भी कहते हैं, या मोटा चावल ले लें। बस बासमती चावल का यूज़ नहीं करेंगे। तो इसे भी 2 से 3 बार अच्छे से वॉश कर लेंगे और अब पानी डालकर इसे 5 घंटे सोक करेंगे। तो मिलते हैं 4 घंटे के बाद। तो 4 घंटे हो गए हैं। अब आप देख सकते हैं दाल Poha कितने अच्छे से फूल गया है। तो बस इसे स्ट्रेन कर लेंगे और इन्हें मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे और जो पानी स्ट्रेन किया है दाल का, उसी में से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक थिक बैटर ग्राइंड करके तैयार कर लेंगे। मैंने 3/4 cup पानी का यूज़ किया है इतनी दाल पीसने में। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से पानी का यूज़ करें। हो सकता है आधा कप पानी लगे और हो सकता है 1 cup पानी भी लगे। तो इस तरह फाइन पीस कर एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो चावलों को भी भीगते हुए 4.5 घंटे हो गए हैं, आधा घंटा कम है तो मैं इसे भी पीस लूँगी। इसका पानी भी स्ट्रेन करके ग्राइंडर में 3/4 cup पानी या ज़रूरत के हिसाब से पानी डालकर पीस लेंगे। तो ये भी बहुत फाइन पिस गया है, इसे भी दाल वाले बैटर में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब ढक कर ओवरनाइट या 8 से 10 घंटे फर्मेंट होने के लिए रखेंगे। अगर आप गर्मियों में बना रहे हैं तो किचन काउंटर पर ही रख दें, लेकिन अगर सर्दी में बना रहे हैं तो किसी कबर्ड या किसी गर्म जगह पर रखें, अवन या फिर माइक्रोवेव में भी रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस लिड में होल है, तो इस पर एक कपड़ा रख दें ताकि फर्मेंटेशन में कोई मुश्किल ना आए, या किसी बिना होल वाले ढक्कन से कवर करें। तो 10 घंटे हो गए हैं, आप देख सकते हैं बैटर कितना अच्छा फर्मेंट हुआ है। जाली देख सकते हैं। बस मिक्स करेंगे, लेकिन एक ही डायरेक्शन में मिक्स करें ताकि फर्मेंटेशन ख़राब ना हो। तो अब इसमें से जितना बनाना है उतना निकाल लेंगे और बाकी बैटर रख देंगे। इसे आप बिना नमक डाले 2 से 3 दिन फ्रिज में रखकर यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने हाफ क्वांटिटी का बैटर निकाल लिया है। इसमें डालेंगे 1 टीस्पून या अपने बैटर की क्वांटिटी के हिसाब से नमक डाल सकते हैं। इसी के साथ 1/8 टीस्पून हींग भी डालेंगे और मिक्स करेंगे। एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे। तो मैं इससे idli बनाऊंगी, तो उस कंसिस्टेंसी के लिए इसमें 2 टेबलस्पून पानी डालूंगी।
तो अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। Idli बनाने के लिए हमें ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए, ना ही पतली और ना ही बहुत थिक। Batter थिक है लेकिन स्मूथली स्पून से गिर रहा है। तो अब idli बनाने का सांचा या मोल्ड लेंगे, इन्हें ऑयल लगाकर ग्रीस कर लेंगे ताकि idli को डीमोल्ड करना इजी हो। अब एक idli मेकर में पानी डालेंगे। नीचे बॉटम में एक लेयर दिख रही है, उससे थोड़ा नीचे ही रखेंगे पानी और लो फ्लेम पर ढककर गर्म करने के लिए रखेंगे। मैं इस पर कोई भी इस तरह का होल वाला ढक्कन रख देती हूँ तो भी idli बहुत अच्छे से बन जाती है। आप इसके साथ का ढक्कन भी रख सकते हैं। मेरे पास जो इसके साथ का ढक्कन है वो सही नहीं है, इसलिए मैंने उसे नहीं रखा है। तो जब तक पानी गर्म हो रहा है मोल्ड में Batter लगाकर तैयार कर लेंगे। तो सारे मोल्ड में इस तरह से Batter डालेंगे, लेकिन पूरा टॉप तक नहीं डालेंगे, थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ेंगे ताकि जब idli फूलेगी तो उसे जगह मिलेगी। तो इस तरह से सेट करके इसे स्टीमर में रखेंगे और ढककर मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट रखेंगे। तो 12 मिनट हो गए हैं, ओपन करते हैं। केयरफुली निकालेंगे, किसी स्पून की हेल्प से इसे डीमोल्ड करेंगे, लेकिन पहले स्पून को पानी से गीला कर लें या ऑयल लगा लें ताकि idli उस पर चिपके नहीं और इजीली निकल जाए। तो सारी इडलियाँ हमारी तैयार हैं, बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनी हैं और घंटों तक सॉफ्ट भी रहती हैं। इसी के साथ बाकी बचे Batter से बनाएंगे uttapam और dosa. पहले बनाएंगे uttapam, तो थोड़े से Batter में डालेंगे नमक और हींग, मिक्स करेंगे। तवा गर्म करेंगे, फ्लेम लो करेंगे और इस तरह से Batter डालेंगे। हल्का फैलाएंगे और इस पर डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, टमाटर बिना बीज के फाइन चॉप, गाजर बारीक कटी हुई या ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया और ऊपर से थोड़ा थोड़ा ऑयल या घी डालेंगे और नीचे से सिकने के बाद या एक से डेढ़ मिनट के बाद पलटेंगे। इधर से भी एक से डेढ़ मिनट लो मीडियम फ्लेम पर ही पकने देंगे। तो बस फिर से पलटेंगे तो हमारा uttapam भी तैयार है। इसे ब्रेकफास्ट में खाएं, लंच में बच्चों को पैक करके दें, बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। और अब बनाएंगे dosa, तो उसके लिए भी सेम नमक और हींग डालेंगे टेस्ट के हिसाब से। इसमें दो टेबलस्पून पानी डालूंगी और रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोसे की कंसिस्टेंसी का Batter मिक्स करके तैयार कर लेंगे। डोसे के लिए Batter idli और uttapam के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा फ्लोई होगा, तो कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। तो तवा पहले अच्छे से गर्म करेंगे, फ्लेम लो करेंगे, हल्का पानी का छींटा मारेंगे, पानी साफ करेंगे और एक करछी dosa batter डालेंगे और इस तरह गोल गोल घुमाते हुए फैलाएंगे।
तो अभी मैं बिना स्टफिंग का dosa बनाकर दिखा रही हूँ, आप चाहें तो इसमें स्टफिंग भी रख सकते हैं। वैसे आप मेरी इंस्टेंट dosa की रेसिपी भी देख सकते हैं, जिसमें मैंने स्टफिंग कैसे बनानी है वो भी दिखा रखा है। और अब इसके ऊपर से घी लगाएंगे तो हमारा dosa भी बनकर तैयार है। इसे आप चटनी के साथ खाएं या सांभर के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक ही Batter से तीन तरह की रेसिपी बनकर तैयार हो जाती हैं। तो आप भी ट्राई करें और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप इसे बनाएं और एंजॉय करें।